दिल्ली के जंगे चुनाव में बीजेपी ने कमर तो कसी, ये पहले से ही कसी हुई है, लेकिन अब आकरामक परचार की बारी है, बीजेपी इसी मूड में चुनावी मैदान में है, दिल्ली में 21 सालों के भूके को, सीटों के इस भूके को खत्म करना चाहती है, वहीं यही दिल्ली के दंगल में गरजेंगे योगी योगी के यलगार से होगा बेड़ा पार एदेशों से आई भगवा ब्रिगेड भी होगी मददगार जुनावी मोहाने पर खड़ी दिल्ली में बीजेपी बाजुए आजमाईश की तौर में अबल होती नजर आ रही है और इसी को धार देने अब बीजेपी के फायर ब्राण नेता और यूपी के सीएम योगी भी पधारने को है योगी यहां ताबरतोर दरजन भर रैलियों को सम्मोदित करते नजर आएंगे और हाँ इसी बीच दूसरे राज्यों से क्या विदेशों से भी बीजेपी परभारियों ने दिल्ली चुनावों को धार देनी शुरू करती है इसी सिल्सले में दिल्ली पहुंचे स्कॉटलैंड के बीजेपी परभारी आशीश ब्रहुंभट का भी यही कहना है योगी के एंट्री के बाद तो दिल्ली में नस्वीर पूरी तरह बदल कर रह जाएगी दूसरा योगी जी आपने आप में ये कमाल है बहुत अच्छे आदमी है बहुत मतलब कारियनीस्टे बहुत अच्छा काम करते और एक सक्सेस मुख्यमंत्री है पूरी प्रजा उनके पीछे है पूरी प्रजा उनकी बात सुनती है जुनावी पुर्चार चरम पर है जिस दिल्ली में अच्छे रहे पांस साल लगे रहो केजरिवाल के बैनरों से मटी आप सरकार है तो वही उसी दिल्ली में सत्ता में दोबारा दंडार तरीके से लौटी बीजेपी की केंज सरकारती है पामला वाकरी दिल्चस्ट है लेकिन वनवास के 21 साल जेल चुकी बीजेपी स्पार नो स्टोन अंटन की अंग्रेजी कहवत बारो सच करने पर पूरी तरह उतारू हो यहाँ यह केजरिवाल जी जो है अपने बच्चों की कसम खाके कहते थे और इसकी जगा आज आप देखिए कि यह इन्होंने साड़े चार साल तक आराम किया है कुछ काम दिल्ली में किया नहीं और आप जूट बोलने के लिए वापस आ गए दिल्ली की जनता बड़ी होशियार है उनको सब बालूम है क्या करना है तो उसका जवाब चुनाओ के दिन बटन दबा के यह दिल्ली की जनता दे देगी इसके लिए हमें कोई मुद्दे की जरूरत नहीं है और मैं तो देख रहा हूँ कि लास्ट तीन दिन से मेरा आनाव दिल्ली में हुआ है तीन दिन से जब से मैं आया हूँ यह मैंने अमिज साजी की रेलिया देखी और सब कुछ मैं देख रहा हूँ तीन दिन से पूरा चित्र बदल चुका है पूरी चित्र जो है उसमें पूरी जोम आ गई है भारते जनता पार्टी के सारे कारे करता जो है पूरे वीज़ई नाद में लगे हुए है और मुझे यहां की जवलंत वीज़ई अब दीख रही है इसके अलावा दिल्ली मुक्यमंती के चहरे पर उठते सवालों पर पीज़ई पी अब भिचक खतम करती हुई खुलकर सामने आने लगी है भारतिय जनता पार्टी जो है वो कोई चहरे की मोताज नहीं है देखिए एक दिन महारास्ट में हमने दिवेंद्र फटनवीस दिये है आज विज़ई रुपानी हमने गुजरात में दिये है आज हमारी हर जगा पर हमने जब जब हमारी सरकार बनी है हमने अच्छे अच्छे से अच्छे चेहरे केबिनेट में और मुख्यमंत्री के चेहरे दिये है हमारी एक विचार सरणी है एक विचार को लेके हम चलते है उस विचार के साथ जब भी हमारी सरकार बनेगी हम एक सत्य निष्टा वाली सरकार एक अच्छे विचारों वाली सरकार इस दिल्ली को जरूर दे देंगे पहले से ही मैदार में उतर चुके बीजेपी के चानक के आमित शाह और दरजनों के इंद्रिय मंत्रियों के साथ अब योगी के इंट्री और उपर से विदेशों में बसे बीजेपी की बागडोर संभाले भाजपाई दिल्ली के दंगल में चित कर डालने का मादा तो रखते हैं लेकिर फिलहाल तो जंग अभी जारी है और नतीजे अभी आने बाकी है देरो रिपोर्ट आर नाइन टीवी उत्तर परदेश उत्तराखन